arpaa radio dot com की प्रस्तुति, इतिहास का अभ्यास। वाचक स्वर, पद्मामणि।
फ्रांस की क्रांति के पूर्व आर्थिक दशा एवं आर्थिक स्थितियाँ। पक्षपातपूर्ण कर व्यवस्था, राजपरिवार का विलासितापूर्ण जीवन, विदेशी युद्धों में बढ़ता हुआ खर्च, राष्ट्रीय ऋण, अभिजात वर्ग का प्रतिक्रियावादी दृष्टिकोण, प्रांतीय चुंगियाँ तथा राजकीय अपव्ययिता कुछ ऐसी बातें थी जिन्होंने राजकोष की स्थिति को अत्यंत शोचनीय बना दिया था। नेपोलियन ने एक बार सत्य ही कहा था, पुरातन व्यवस्था ने अपने आप को अपनी ही वित्तीय व्यवस्था की गड़बड़ी द्वारा नष्ट कर लिया। पहला, फ्रांस की दिवालियापन। फ्रांस में आय से अधिक व्यय था। घाटे की पूर्ति हेतु सरकारी पदों को बेच दिया जाता था, जिसके कारण भ्रष्टाचार को प्रोत्साहन मिलता था। प्रतिवर्ष नया ऋण लिया जाता था। वार्षिक आय उस ब्याज से भी कम थी जो राष्ट्रीय ऋण पर दिया जाना था। इस तरह फ्रांस दिन प्रतिदिन दिवालिया होता जा रहा था। दूसरा, राजा एवं रानियों की अत्यधिक विलासिता। राज दरबार की विलासितापूर्ण फिजूल खर्चियों के कारण उसे राष्ट्र की कब्रगाह कहा गया है। लुई चौदहवें ने करोड़ों रुपए वर्साय का राजमहल बनवाने में तथा लुई पंद्रहवें ने युद्धों में एवं विलासिता में तथा लुई सोलहवें की पत्नी मैरी के अत्यंत ही फिजूल खर्च के कारण फ्रांस की अर्थव्यवस्था चरमरा गई। सन सत्रह सौ नवासी में इस विलासिता के पीछे दो करोड़ डॉलर व्यय हुआ। तीसरा, पक्षपातपूर्ण एवं कर व्यवस्था का दूषित होना। फ्रांस में करों का अत्यधिक बोझ निम्न मध्यम वर्ग तथा किसानों पर था, जहाँ एक साधारण व्यक्ति चार एकड़ भूमि पर चौदह लीवर कर देता था। वहाँ एक कुलीन बारह एकड़ भूमि पर नौ लीवर कर देता था। साधारण मनुष्यों को तीन प्रकार के कर और देने होते थे। पहला शासन को, दूसरा चर्च को, तीसरा जागीरदार को। कुछ प्रत्यक्ष कर तथा कुछ परोक्ष कर थे। भूमि कर, टेली या ताई। यह कर मुख्य रूप से भूमि तथा घरेलू संपत्ति पर लगाया जाता था। कुलीन एवं पादरी इस कर से मुक्त थे। टेली कर से मुक्त होना सामाजिक उच्चता का प्रतीक समझा जाता था। टेली कर का दिया जाना सामाजिक हीनता तथा छोटेपन का प्रतीक था। यह कर वास्तव में किसानों के लिए बड़ा कष्टप्रद एवं असंतोषजनक था।
पोल टैक्स, यह कर किसानों द्वारा आयकर के रूप में दिया जाता था। टाइथ कर, साधारण जनता को टाइथ नामक धार्मिक कर देना पड़ता था। प्रत्येक ज़िले में इसकी दरें अलग-अलग थीं। आय का लगभग एक बटा दस भाग टाइथ कर के रूप में वसूला जाता था। इस पर से भी जनता में बहुत ज़्यादा असंतोष था। पेंशन एवं भेंटें। फ्रांस के सम्राट का धन का एक बड़ा भाग पेंशनों में खर्च हो जाता था। सत्रह सौ उन्यासी ईस्वी से सत्रह सौ नवासी ईस्वी के बीच पेंशनों पर खर्च की जाने वाली राशि अनुमानतः छियासी करोड़ लीवर थी। अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम एवं सप्तवर्षीय युद्ध पर खर्च। लुई पंद्रहवें ने पोलैंड और ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार के युद्धों और सप्तवर्षीय युद्ध 1756 से सत्रह ईस्वी के बीच में जो हुआ था, उसमें भाग लेकर राज्य की वित्तीय स्थिति को कमज़ोर बना दिया। लुई सोलहवें ने अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेकर 1775 से सत्रह ईस्वी के बीच फ्रांस का तो दिवाला ही निकाल दिया। अब इन युद्धों के कारण फ्रांस की आर्थिक स्थिति बड़ी दयनीय तथा शोचनीय हो गई। गाबेल कर या नमक कर, यह कर अप्रत्यक्ष कर था तथा नमक पर लगता था। सरकार का नमक पर एकाधिकार था। प्रत्येक व्यक्ति को स्वयं के लिए तथा अपने पशुओं के लिए नमक खरीदना पड़ता था। नमक खरीदने की अवहेलना करने पर दंड दिए जाते थे। यह कर भी पक्षतापूर्ण था। नमक की चोरी व हेराफेरी के अपराध में प्रतिवर्ष लगभग तीस हज़ार व्यक्तियों को कैद, पाँच सौ को फांसी, निर्वासन अथवा गुलामों की तरह कार्य करने भेजा जाता था। इस कर से भी जनता में काफ़ी असंतोष था। विभिन्न प्रकार के सामंतीय कर। पहला, बानालित। यह कर किसानों के लिए आवश्यक था। शराब बनाने के लिए किसान अंगूर को अपने सामंत की भट्टी में भेजें, गेहूँ उसकी चक्की से पिसवाएँ, रोटी उसके तंदूर में सिकवाएँ और इन सब कामों के बदले सामंत को पैसा दें। सामंतों अथवा कुलीनों के ये अधिकार बानालित कहलाते थे। दूसरा, कोरवे, बलात् श्रम का अधिकार। तीसरा, बेनावे। अपने ज़िले में शराब बेचने का एकाधिकार सामंत को रहता था, जो बेनावे कहलाता था। चौथा, सा। किसी सामंत की जागीर की सीमा में जिन व्यक्तियों की भूमि होती थी, उसे सा देना पड़ता था। पांचवा, पेयाज। कुलीनों द्वारा अधिकृत क्षेत्र में नावों, सड़कों, पुलों के उपयोग के समय किसानों द्वारा सामंत को दिया जाने वाला धन पेयाज कहलाता था।
छठवां, दुआ दे कोलौब्ये ए देशास। सामंतों के मनोरंजन एवं शिकार खेलने के दौरान किसानों की फ़सल नष्ट होने पर उन्हें कोई क्षतिपूर्ति न देना सामंतीय विशेषाधिकार था, जो बहुत ही ज़्यादा कष्टप्रद था। सातवां, तेराज शापांस। फ़सल की कटाई के समय निश्चित मात्रा में किसानों द्वारा सामंतों को अनाज दिया जाता था, यह तेराज कहलाता था। खेतों की सीमाओं को निश्चित करते समय लिया जाने वाला कर शापाज कहलाता था। कष्टदायक वसूली एवं जनता में तीव्र असंतोष। प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों प्रकार के करों की वसूली का तरीका बड़ा ही कष्टदायक तथा दोषपूर्ण था। अधिकांश करों का मुख्य बोझ किसानों पर था। एक साधारण व्यक्ति की आय का लगभग 80 प्रतिशत शासन, चर्च और सामंती करों की अदायगी में चला जाता था। कर लगाने की पद्धति जितनी पक्षतापूर्ण थी, उन्हें वसूलने का तरीका भी उतना ही भ्रष्ट और आक्रामक था। शासन के ठेकेदारों द्वारा जनता से मनमाने ढंग से ज़बरदस्ती कर वसूला जाता था। साधारण वर्ग के लोग करों के बोझ से लदे हुए थे, जिसके फलस्वरूप इन लोगों में बहुत ज़्यादा आक्रोश था और यही आक्रोश सन सत्रह सौ नवासी की क्रांति के रूप में आगे चलकर विस्फोटित हुआ। सत्रह सौ नवासी ईस्वी की क्रांति का आरंभ। सन सत्रह सौ नवासी को फ्रांसीसी सम्राट लुई सोलहवें को धन की आवश्यकता हुई। विवश होकर वह पुरानी सामंती सभा स्टेट्स जनरल का अधिवेशन बुलाने के लिए सहमत हो गया। 1614 ईस्वी के बाद से स्टेट्स जनरल का कोई अधिवेशन नहीं बुलाया गया था। 175 वर्षों के बाद इस सभा का अधिवेशन लुई सोलहवें द्वारा बुलाया गया। लुई इस सभा के माध्यम से नई ऋण लेने और कर लगाने की सहमति प्राप्त करना चाहता था। इस सभा में तीनों वर्गों का प्रतिनिधित्व था, किंतु तीनों वर्गों के प्रतिनिधि एक साथ नहीं बैठते थे, इनका अलग-अलग अधिवेशन हुआ करता था। 17 जून सन सत्रह सौ नवासी को तीसरे वर्ग के सदस्यों ने इस आधार पर कि वे जनसंख्या के छियानवे प्रतिशत का प्रतिनिधित्व करते हैं, अपने को राष्ट्रीय सभा घोषित कर दिया। 20 जून को जब वे अधिवेशन करने के लिए इकट्ठे हुए तो उन्होंने पाया कि जिस हाल में अधिवेशन होने वाला है वहाँ शाही अंगरक्षकों का पहरा है। तीसरे वर्ग के सदस्य अधिवेशन करने हेतु दृढ़ संकल्प थे, इसलिए वे पास के शाही टेनिस कोर्ट में एकत्रित हुए और वहीं उन्होंने फ्रांस का संविधान बनाना प्रारंभ किया।
तीसरे वर्ग यानी राष्ट्रीय सभा के इस प्रकार के कार्यों से लुई सोलहवां बहुत ज़्यादा नाराज़ हुआ और उनकी सभा को भंग करने का प्रयास किया तथा यह अफवाह भी फैली कि सभा के प्रमुख सदस्यों को बंदी बना लिया जाएगा। लुई के इन कार्यों से जनता नाराज़ हो गई और हज़ारों की संख्या में वहाँ यानी टेनिस कोर्ट पर एकत्रित होने लगी। थोड़ी देर बाद शाही अंगरक्षक भी जनता से आकर मिल गए। भीड़ ने 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी ईस्वी को बेस्टील नाम के कारागृह को घेर लिया। चार घंटे के बाद जनता ने बेस्टील का फाटक तोड़ दिया और वहाँ के सभी बंदियों को मुक्त कर दिया। बेस्टिल कारागृह की समाप्ति निरंकुश शासन के पतन का प्रतीक थी। आज भी फ्रांस में 14 जुलाई का दिन राष्ट्रीय त्योहार के रूप में मनाया जाता है। लुई सोलहवां समझ गया कि जनता ने उसके विरुद्ध विद्रोह और नई क्रांति कर दी है। तत्कालीन परिस्थितियों के अनुसार लुई सोलहवें ने जनता से समझौता कर लिया और अब 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी ईस्वी के पश्चात लुई सोलहवां नाम मात्र के लिए सम्राट बना रहा और उसकी शक्ति एवं अधिकारों को जनता द्वारा सीमित कर दिया गया।
Arpaa radio dot com की प्रस्तुति, इतिहास का अभ्यास।